सेकंड वाले पार्ट को देखते हैं तो कॉस थीटा यहां पर आ गया माइनस वन बाई टू के। जो कॉस है वो वन बाई टू किस पर होता है? कॉस हमारा वन बाई टू होता है सिक्सटी पर, यानी पाई बाई थ्री पर। अब ये माइनस साइन हमें हटाना है। साइन में तो माइनस साइन हटाने के लिए फॉर्मूला होता है, बट कॉस में हम ऐसा कैसे करते हैं? तो हम कॉस में ऐसा कर लेते हैं कि माइनस कॉस थीटा को कॉस पाई माइनस थीटा में ब्रेक कर देते हैं। आप पूछे सर ऐसा कैसे? तो आप समझिए कि यहां पर है पाई, पाई माइनस मतलब सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस होता है नेगेटिव, पाई पर नो चेंज तो कॉस का कॉस आ गया थीटा, यानी माइनस कॉस थीटा को हम कॉस पाई माइनस थीटा लिख सकते हैं। और क्योंकि हमें यहां से ये माइनस साइन ले जाना है तो यहां पे आ गया cos theta is equal to cos pi minus pi by three. और जब आप इसे सॉल्व कर लेंगे तो cos theta is equal to cos two pi by three, इनकी कॉस वैल्यू इक्वल है तो theta is equal to two pi by three. और आप चेक करें तो ये इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच के अंदर भी है, यानी इसकी जो प्रिंसिपल वैल्यू है वो टू पाई बाई थ्री हमारे पास होगी।